परिचय विश्व की प्रतेक वस्तू में गती होती है हम चलते हैं, दौडते हैं और साइकल चलाते हैं हम पेडों से गिरते पत्तों और बांध से बहते हुए पानी को देखते हैं मोटर गाड़ी और वायुयान यात्रियों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाते हैं प्रिथ्वी 24 घंटे में एक पार अपनी अक्ष के परिता घूणन करती है तथा वर्ष में एक पार सूरे की परिक्रमा करती है सूरे अपनी ग्रहु सहित हमारी आकाश कंगा नामक मंदाकनी में विचरन करता है तथा जो स्वयम भी स्थानिय मंदाकनीों के समुह में गती करती है उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे यांत्र की और इसके वर्गी करण को समझना स्थैतिकी और गतिकी में भीत करना व्रामा अवस्था और गती के बीच विभीत करना सापेक्षिक गती को समझना गती के प्रकार समझना बिन्दू द्रवेमान वस्तू और निर्देश दंत्र को परिभाशित करना, पथ लंबाई और विस्थापन के बीच विभेद करना, वेग और चाल में विभेद करना, यांत्र की और इसके वर्गी करन सभी सजीव वस्तूएं बिना किसी बाहरी साहिता के स्वहता गती करती हैं, जन्दू एक स्थान से दूसरे स्थान तक गती करते हैं, या वे अपने शरीर के विमिन भागों को घुमाते हैं भौतिकी की शाख prag जो भौतिक वस्तूएं की गती का अधियन करती है, उसे यांत्र की कहते हैं यांत्र की को मोडे तौर पर दो रूपों में वर्गी करित किया गया है, स्थाधिकी और गत्र की स्थाधिकी एवँं गत्र की स्थैदिकी यांत्रिकी की वो शाखा जो उन वस्तूओं का अध्यान करती है जो विरामा वस्ता में हैं स्थैदिकी कहलाती है ये सामय वस्ता में कारे करने वाले बलों के प्रभाव में वस्तूओं की गती का अध्यान है समय एक महत्पून भूमी का निभाता है गतिकी, क्यांत्रिकी की वो शाखा जो गतिशील वस्तूओं और उनकी गति के कारकों का अध्यान करती है, उसे गतिकी कहते हैं, बल गति का कारण होता है समय इसमें भी एक महत्पून भूमी का निभाता है, व्रामा अवस्था एवं गति व्रामा अवस्था, कोई वस्तूओं यदी समय और अपने परिवेश के सापेक्ष अपने स्थान परिवर्थन नहीं करती, तो इसे व्रामा अवस्था में होना कहते हैं जब किताब मेज पर पड़ी होती है, या कोई व्यक्ति कुर्शी पर बैठा होता है, तो वो व्रामा अवस्था में होता है गति यदी एक वस्तू समय और अपने परिवेश के सापेक्ष स्थान परिवर्थित करती है, तो इसे उसका गति में होना कहते हैं हवा में उड़ती चुडिया, पानी में तैरता जलियान, गति के उधारण हैं, व्रामा अवस्था और गति सापेक्षिक होते हैं एक चलती हुई ट्रेन में बैठा व्यक्ति अपने सहियात्री के सापेक्ष वरामा अवस्था में है, लेकिन ट्रेन से बाहर की वस्तूओं के लिए गति में है, एक स्थिती में जो वस्तू गति में हो सकती है, वही वस्तू दूसरी स्थिती में वरामा अवस्था में हो सकत किन्तु धर्दी के संदर्भ में दूसरे ग्रहों के सापेक्ष वो गती में है गती के प्रकार गती तीन प्रकार की होती है रेखिये गती जब वस्तु एक सीधी रेखा के अनुदिश गती करती है तो उसे रैखिक गती कहते हैं वृत्य गती जब वस्तू एक वृत्त के अनुदिश गती करती है तो उसे वृत्ति ये गती कहते हैं दोलन गती एक निश्चित समय अंत्राल में किसी इस्थिर बिंदू के आगे पीछे गती करने को दोलन गती कहते हैं बिंदू द्रवेमान वस्तू कोई भी वस्तू बिंदू द्रवेमान वस्तू होती है यदि गधी के दोरान एक दिये गए समय में ये अपने आमाप से ज्यादा दूरी तै करती है उधारण प्रित्वी के सूरी के चारों तरफ परिक्रमा, सूरी के पारिता, पत की तुलना में प्रित्वी का वियास बहुत कम है अता प्रित्वी को बिंदू द्रवेमान वस्तू कहा जा सकता है निर्देश तंत्र पर एक केंद्र होता है एक विमिये, दुई विमिये और त्री विमिये गती एक विमिये गती तीन निर्देशांकों में से केवल एक के सापेक्ष गती करना साथी वस्तू की स्थिती समाई के सापेक्ष परिवर्तित हो रही होती है उधारण सरल रेखा में चल रही कार दुई विमिय गती तीन निर्देशांकों में दू के सापेक्ष वस्तु की गती साथ ही वस्तु की स्थिती समय के सापेक्ष परिवर्तित हो रही होती है उधारण बलेड टेबल पर गती करती बलेड की गेंद त्री विमिय गती तीनों निर्देशांकों के सापेक्ष गती, साथ ही वस्तु की स्थिती समय के सापेक्ष परिवर्तित होती है उधारण हवा में उर्ती हुई पतं पथ लंबाई और विस्थापन के बीच अंतर संपुआ पथ लंबाई और किसी वस्तु द्वारा दिये गए समय में की गई, गती के दौरान तै की गई वास्तविक्टूरी होती है ये शूनने नहीं हो सकती ये एक अदिश राशी होती है विस्थापन एक निश्चित दिशा में समान समय में वस्तु की दो इस्थितियों के बीच की निउनतमदूरी को विस्थापन कहते है ये शूनने हो सकती है ये सदिश राशी है चाल किसी वस्तु की गती उसके दोरा तै की गई कुल पथ लंबाई और लिये गई समय के अनुपात के रूप में परिभाशित की जाती है चाल बराबर पथ, घटा, लंबाई बटे समय अंतराल ये अदिश राशी है इसका SI मातरक मीटर प्रतिसकिन है इसका विमिय सूत्र निम्न है एक समान चाल और असमान चाल एक समान चाल जब कोई वस्तु समान समय में समान दूरी तै करती है तो उसकी चाल को एक समान चाल कहते है असमान चाल जब कोई वस्तु असमान समय अंतरालों में समान दूरी तै करती है या आसमान दूरियां समान समय में तै करती है तो उसकी चाल को आसमान चाल कहते हैं औसद चाल और ताथ क्षनिक चाल औसद चाल किसी वस्तु दौरा तै की गई कुल दूरी और लिये गई कुल समय के अनुपात को औसद चाल कहते हैं औस चाल पराबर संपून पत लंबाई बटे संपून समयावधी तादक्षणिक चाल समय अंत्राल डेल्टा टी में किसी वस्तू की चाल को तादक्षणिक चाल कहते हैं वेग और इसके प्रकार वेग और किसी वस्तू का वेग वस्तू के विस्थापन और विस्थापन में उसके द्वारा लिये गए समय के अनुपात के रूप में परिभाशित किया जाता है वेग पराबर विस्थापन बटे समयावधी ये एक सदिश राशी है इसका ऐसाई मात्रक मीटर प्रतिसकेंड है इसका विमिय सूत्र निम्न है एक समान वेक जब कोई वस्तू समान समय में समान दूरी तह करती है तो उसके वेक को एक समान वेक कहते हैं आसमान वेक जब कोई वस्तू आसमान समय अंत्रालों में समान दूरी तै करती है या आसमान दूरियां समान समय में तै करती है तो इसे आसमान वेक कहते हैं। गति का ग्राफ ये निरूपन दूरी समय ग्राफ दूरी समय ग्राफ से हमें चाल प्राप्प होती है। दूरी समय ग्राफ की प्रमड़ता से हमें चाल प्रदान करता है। 1. यदि दूरी समय ग्राफ एक सीधी रेखा है, तो चाल एक समान है। 2. यदि दूरी समय ग्राफ एक वक्र रेखा है, तो चाल आसमान है। क्या आप जानते हैं? प्रमान्ड में गती को यांत्रिकी के दो प्रत्यक्ष्टा परसपर विरोधी सिध्धान्तों के समुझ से वर्णित किया जाता है प्रमान्ड की सभी बड़े और ग्याद वस्तूओं की गती जैसे प्रक्षेप, ग्रह, कोशिकाएं और मनुशिका वर्लन क्लासिक यांत्रिकी द्वारा किया जाता है बहुत छोटे पर्मानविक और उप पर्मानविक आकार की वस्तून का वर्लन क्वांटम यांत्रिकी द्वारा किया जाता है स्वारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्शेप में तोहराएं स्थान में परिवर्तन को गती कहते हैं दूरी के सापेक्ष गती को चाहल कहते हैं और विस्थापन के सापेक्ष गती को वेक कहते हैं गती, सतत या परिवर्तनिय वेक के अनुरूप क्रमशा एक समान या आसमान हो सकती है दूरी या विस्थापन के परिवर्तन की दर हमेशा क्रमशा, चाल या वेक प्रदान करती है